आज मैं आपके लिए एक नई recipe लेकर आई हूँ, besan ka cheela. इसे बनाने के लिए हमने थोड़ा सा यहाँ पर बेसन लिया है और हमने इसे मेज़र नहीं किया है, क्योंकि हमें हर चीज़ मेज़र करने की आवश्यकता नहीं होती। कुछ चीज़ ऐसी होती है जिसे हम अंदाजे से भी बना सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक प्याज लिया है जिसको हमने बारीक काट लिया है और दो हरी मिर्च ली है जिसको हमने बारीक काट लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, प्याज और हरी मिर्च को हम बेसन में ऐड कर देंगे। देखिए हमने प्याज और हरी मिर्च को बेसन में ऐड कर दिया है। तो अब हम इसमें मसाले भी ऐड कर देते हैं। तो थोड़ा सा हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल रहे हैं और थोड़ा सा इसमें हल्दी पाउडर डाल देंगे और थोड़ा सा हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल रहे हैं। हमने पहले भी इसमें हरी मिर्च ऐड किया हुआ है, इसलिए हम इसमें लाल मिर्च कम डाल रहे हैं। आप इसमें हरी धनिया की पत्ती भी ऐड कर सकते हैं और इसके साथ ग्रीन वेज भी ऐड कर सकते हैं। तो अब चलिए मैं इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके इसका बैटर तैयार कर लेती हूँ। हमें इसका बैटर ज़्यादा पतला भी नहीं रखना है और ना ही ज़्यादा गाढ़ा रखना है। देखिए मैंने इसका बैटर तैयार कर लिया है और इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं आप किस तरह से बनकर तैयार हुआ है। ना ही ज़्यादा पतला है और ना ही ज़्यादा गाढ़ा। आपको भी इसी तरह से बैटर बनाना है, तभी आपका चीला अच्छे से बनेगा। तो चलिए इसको पाँच मिनट के लिए ढक कर रख देते हैं अच्छे से फूलने के लिए। उसके बाद ही हम इसका चीला बनाएंगे। इससे चीला और भी अच्छा बनेगा। देखिए पाँच मिनट पूरा हो गया है और बेसन हमारा अच्छे से फूल गया है। तो चलिए अब चीला बनाने स्टार्ट करते हैं। उसके लिए हमने यहाँ पर तवा गर्म कर लिया है।
मैंने।
यहाँ पर besan ka cheela बनाने के लिए नॉन स्टिक तवा यूज़ किया है। आप चाहे तो कोई भी तवा यूज़ कर सकते हैं, ये कोई भी तवा से आसानी से बन जाता है। तो चलिए सबसे पहले हम इसमें ऑयल ग्रीस कर लेते हैं। सभी तरफ अच्छे से ग्रीस करेंगे। ऑयल को हमने पूरी तरफ अच्छे से ग्रीस कर लिया है। तो चलिए अब हम इसमें बैटर को थोड़ा-थोड़ा करके सभी तरफ फैला लेंगे। अब जब भी besan ka cheela बनाएं, इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि चीला बनाते वक्त गैस की फ्लेम मीडियम में ही रखें, क्योंकि besan ka cheela नीचे से जल्दी से जलने लगता है और इससे इसका टेस्ट कड़वा हो जाता है। तो हमें इसे हाई फ्लेम में बिल्कुल भी नहीं बनाना है, नहीं तो चीला नीचे से जल जाएगा। तो देखिए बेसन को हमने तवे पर सभी तरफ फैला लिया है। अब हम इसको ढक देंगे और एक मिनट तक पकने देंगे। एक मिनट पूरा हो चुका है। तो चलिए अब देख लेते हैं चीला हमारा अच्छे से पका है कि नहीं। तो देखिए चीला पूरी तरह से पक चुका है। तो अब हम इसे एक तरफ से पलट लेंगे। देखिए हम चीला को पलट रहे हैं और देखिए कितना आसानी से निकल गया।
और ये नीचे से भी नहीं जला है और अच्छे से सिकाया हुआ है। अगर आप मेरी छोटी छोटी बातों का ध्यान रखेंगे तो आपसे भी इसी तरह से perfect चीला बनकर तैयार होगा। तो देखिए हमारा चीला दोनों तरफ से सिक चुका है अच्छे से। तो अब हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे। तो देखिए मैंने इसे प्लेट में निकाल लिया है और मैंने इसे टमाटर और हरी मिर्च की चटनी के साथ सर्व किया है। आप इसे किसी भी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। ये सभी चटनी के साथ बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप भी घर पर एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.